जी हाँ दोस्तों, अब यह देखिए, यह है घर का मुख्य द्वार। अब आपको मैं इस मुख्य द्वार के बारे में दिखाता हूँ। यह मुख्य द्वार आराम से बंद हो जाता है। अब इसे देखिए, यह मुख्य द्वार है। आप इसे बंद करेंगे तो इसमें कोई भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती है। <clears throat> ये यहाँ से इस प्रकार से बंद हो जाता है। ये ऐसे देखिए, इस प्रकार से देखिए, यह मुख्य द्वार अपने रूप में अच्छी प्रकार से बंद हो जाता है। अब इसके ऊपर से भी देखिए, यदि हम आप इसे इस प्रकार से बंद करते हैं तो यह अपने रूप में अच्छी प्रकार से ऊपर से भी बंद हो जाता है। अब आपने देखा होगा कि कई बार ये चीज़ें अटक जाती हैं और सही ढंग से बंद नहीं होती हैं। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ इस द्वार के बारे में। अब यह इस घर का दूसरा द्वार है जो कि जहाँ पे आप चाहो वहाँ पे रुक जाएगा। अब यह देखिए, यह द्वार आप इसको जहाँ चाहते हैं वहीं पर यह द्वार रुक जाता है। ये देखिए, ये जहाँ जैसे हमने बंद किया वैसे ही यह वहीं पर, ये देखिए, बिल्कुल दरवाज़ा अब यह क्लोज हो गया है, बंद हो गया है। यह दरवाज़ा अपने आप में बिल्कुल सही है। इस दरवाजे में कोई vastu dosh नहीं बनता है। जहाँ चाहते हो वहीं पर यह रुक जाता है। यहाँ तक इसमें कोई vastu dosh नहीं है। अब हम आ जाते हैं इस दरवाजे पर। अब यह जो दरवाज़ा है, इस दरवाजे को आप जहाँ चाहे वहाँ पर रोक सकते हैं। ये देखिए, जहाँ आपने चाहा वहीं पर इसे रोक दिया। बहुत से दरवाजे हैं कि ये आप ऐसे करते ही अपने आप या तो वापस आ जाएँगे या ऐसे चले। अब इस दरवाजे में नीचे देखना, अब जब हम अंत तक बंद करते हैं तो यह इस प्रकार से यहाँ आकर के अटक जाता है नीचे, यानी इसमें ये सही ढंग से बंद नहीं हो पाता है। इसको काफ़ी प्रेस करना पड़ता है और यहाँ आकर के यह अटक जाता है। इसमें कुछ वास्तु दोष बनता है, पूरा नहीं बनता। इसको नीचे से थोड़ा अगर कटिंग कर दिया जाए तो यह बिल्कुल अपने आप में बंद होने लग जाएगा और इसमें किसी प्रकार का वास्तु दोष नहीं रहेगा। बस इसमें छोटा सा कार्य है। पर यह जो दरवाज़ा है दूसरा, इसी द्वार का, इसको यदि हम बंद करते हैं तो यह दरवाज़ा यहाँ आकर के और यह अटक जाता है। यह दरवाज़ा पूर्ण रूप से काफ़ी जोर लगाने के बाद भी बंद नहीं हो पाता है। इसमें इसमें अत्यधिक वास्तु दोष है। ये दरवाज़ा यदि यहाँ से ये यहाँ तक पूर्ण रूप से सही प्रकार से किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो और बंद हो जाए तो इस दरवाजे में कोई वास्तु दोष नहीं बनेगा। परंतु यहाँ पर इस दरवाजे में यह जो दरवाज़ा दिखाई दे रहा है, इसमें पूरा वास्तु दोष बना हुआ है। आपने देखा होगा दोस्तों कि यह जिस प्रकार के मैं आपको दिखा रहा हूँ कि दरवाजों से जो वास्तु दोष बनता है वो 50% से अधिक प्रभाव डालता है। आप अपने दरवाजों को देखते रहें कि आपके घर का कौन सा दरवाज़ा ऐसा है जिसमें वास्तु दोष बना हुआ है, कि क्या उसकी बाहर की यह कुंडी है ये सही ढंग से बंद होती है या नहीं होती है। कई बार ये ऊपर नीचे रहती है और दूसरी दिशा में बंद नहीं हो पाती है। जैसे यह आप देख रहे हैं इस दरवाजे में, यह आप इसे ये सही ढंग से बिल्कुल बंद हो जाती है। ये देखिए, कई बार यह ऊपर नीचे हो जाती है और हम सोचते हैं इसको पड़ा रहने दें, फिर कभी ठीक करवाएँगे, परंतु ऐसा ना करें। जब भी आपको लगता है कि आपके दरवाजे में इस प्रकार की कोई शिकायत है, नीचे की या ऊपर वाली जो हमारी ये चटकनी है ये सही ढंग से बंद नहीं हो पाती है, तो इसे शीघ्र ही ठीक करवा लें। आप जितनी जल्दी इन्हें ठीक करवाएंगे उतना ही आपका vastu dosh शीघ्र ही अपने घर का 50% से अधिक ठीक होने लग जाएगा। दोस्तों, दरवाज़ों पर बहुत कुछ निर्भर करता है हमारा vastu dosh, तो आप इसे जानिए और इन्हें शीघ्र दुरुस्त कीजिए और अपने घर में पूर्ण रूप से अपना सुखी जीवन बिताइए। अच्छा लगता है तो अपने यार दोस्तों को इसे अवश्य बताएं। आपके लिए सिर्फ इतना ही, आप अपने लाइक का ध्यान रखें। शेष फिर मिलते हैं नए अंक के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।